ताजा तरेन खबरों के लिए प्राइम न्यूस 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाएं नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम न्यूस 24 मैं हूँ एशाली उतरप्रदेश के जनपा दम्रोहा के सैद नगली थानक्षेत्र की नाबालिक छात्रा को प्रेम प्रसंग में भसा कर हवस का शिकार बनाते हुए किया गर्भवती मामला असनपूर तहसील के थानक्षेत्र के अंतर गताने वाले एक गाउ का है जहां की रहने वाली कख्षा छै की छात्रा पडोस के ही घर में आया जाया करती थी पड़ उसके ही वक शिवम ने अपने प्रेम जाल में भसा कर उसके साथ दुशकर्म की वार्दात को अंजाम देते हुए गर्भवती कर दिया खुलासा उस वक्त हुआ जब नाबालिक छात्रा को रक्त स्त्राफ शुरू हो गया परिजनों दुआरा नाबालिक छात्रा से पूछताच करने पर बताया गया कि समीब का ही रहने वाला शिवम पिछले 6 महीने से निरंतर उसके साथ दुशकर्म कर रहा था छात्रा के पिता के तहरीर पर थाना सदर नगरी में शिवम और उसकी माता पुषपा देवी के विरुद दुशकर्म किये जाने सहित सम्मंधित धाराओं में अभियोग पंजिकरत किया गया है नाबालिक शात्रा के पिता ने पुलिस को तहरीर देते हुए कहा कि उनकी पुत्री पास के ही घर में आती जाती रहती थी जहां पर रहने वाली महिला पुश्पा देवी ने उनकी पुत्री को अपने जाल में फसा लिया और उसकी पुत्र शिवम ने दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया और निरंतर छे माह से शिवम उनकी पुत्री के साथ दुशकर्म करता रहा उनकी पुत्री चार माह की गर्भवती बताई जा रही है पीडिता के परिजनों ने पुलिस से आरोपियों को गिरफतार करते हुए कारिवाई की जाने की मांग की है थान अप्रभारी मोहित चौधरी ने बताया कि दुशकर्म पीड़ता नाबालिक चात्रा के पिता की तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजिकरत कर लिया गया है शीगर ही आरोपी को हिरासत में लेते हुए जेल की सलाखों के पीछे भेश दिया जाएगा नाबालिक चात्रा का मेडिकल परेक्शन और मजिस्ट्रेट के सम्मुक बयान भी शीगर करा दिये जाएंगे रिपोर्ट की सूचना मिलते ही आरोपी गाउं से फरार बताय जा रहे हैं प्राइम नियूस 24 के लिए प्रदीप कुमार की रिपोर्ट प्रदीप कर लिए गया है अब जुट की तलास की जा रही है अब यह अब फरार है